हेलो दोस्तों, geet cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम फिर से एक नई रेसिपी के साथ आपके सामने हाजिर हैं। आज हम banane ja rahe hain Navratri special aloo ka paratha. Aloo ka paratha आप aasani से Vrat में banaa sakte hain। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे एक बाउल लिया है और उसमें हमें लेना है कूटू का आटा दो कप के करीबन, आधा कप के करीबन हमें लेना है समा के चावल का आटा। इसे हमें मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड करके एक पाउडर तैयार कर लिया था। तो आधा कप के करीबन हमने लिया है। उबले हुए चार आलू हमने ग्रेटर से अच्छे से ग्रेट कर लिए थे। हरी मिर्च दो, तीखा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं जैसा भी आप खाना पसंद करते हैं। हरा धनिया हम लेंगे यहाँ पे। और इसके बाद हमें लेना है यहाँ पे भुनी हुई मूंगफली का पाउडर। अच्छे से हमने इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लिया था और हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। काली मिर्च पाउडर लेंगे आधा चम्मच के करीबन। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग रख लेना है। Vrat का नमक हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है, रॉक सॉल्ट जिसे बोलते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग Vrat का नमक का इस्तेमाल करें जैसा भी आप खाना पसंद करते हो। अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। अभी हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिना पानी के ही हम इसे इस तरीके से मसल मसल के इसका आटा लगाएंगे। अब जब पानी की ज़रूरत हो तभी हम यहाँ पे तीन से चार चम्मच के करीबन पानी का इस्तेमाल करते हुए डो तैयार करेंगे। ये देख सकते हैं हमारा डो तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से लोइयां तोड़ेंगे। इसको हमें रेस्ट पे नहीं रखना है, क्योंकि रेस्ट पे आप रखोगे तो आटा लूज़ हो जाएगा और ये पराठे अच्छे से नहीं बनेंगे। तो अच्छे से हमने यहाँ पे एक पेड़ा बना लिया है। उसके बाद थोड़ा सा हमने यहाँ पे कूटू का आटा लिया है, उसका आ, से अच्छे से लपेट के हमने इसे बेला है। ये आप देख सकते हैं जैसे अपन नॉर्मल पराठा बनाते हैं सेम उसी तरीके से हमने ये पराठा बना के तैयार किया है। आप चाहो तो फोल्ड करके बीच में ऑयल लगा के भी आप जैसे हम नॉर्मली पराठा बनाते हैं उस तरीके से भी आप कर सकते हैं, पर वो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। तो आप बिना ऑयली, कम ऑयली वाला खाना है तो आप बीच में ऑयल ना लगाएं। इसी तरीके से सेम पराठों को आप बेलें। ये आप देख सकते हैं सेम इसी तरीके से हम सारे पराठे बेल लेंगे। हमने यहाँ पे दो पराठे बेल लिए हैं। ज़्यादा आप पराठे बेल कर ना रखें, तुरंत तुरंत बेलें, तुरंत तुरंत सेकें। अब हम एक तवा लेंगे और तवे पे हमें इस तरीके से अपने पराठे को रख देना है और फ्लेम को रखना है low to medium. Low to medium flame पे ही हमें अपना पराठा तैयार करना है, तो बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा और बहुत ही खाने में मज़ेदार लगेगा। यहाँ पे हमने मूंगफली का तेल इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा भी आप जो भी आप Vrat में ऑयल का इस्तेमाल करते हैं या घी का इस्तेमाल करते हैं आप यूज़ कीजिएगा। खाने में बहुत ही टेस्टी ये पराठा बन के तैयार होता है। दोस्तों आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, इस Navratri में ज़रूर एक बार बनाएं Vrat ka paratha. इसी तरह से हम सारे पराठे लो टू मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से दबा दबा के सेकेंगे। ये आप देख सकते हैं बहुत ही खस्ता हमारा पराठा बनके तैयार है। अब पराठे खाने के लिए हमें चटनी की भी ज़रूरत है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले बनाएंगे vrat ki chutney। तो vrat ki chutney बनाने के लिए हमने एक जार लिया है, उसमें हमें लेना है पुदीना, हरी मिर्च, अदरक, धनिया की पत्तियाँ हमें यहाँ पे ऐड कर देनी है। काली मिर्च पाउडर लेना है, आप तीखा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। व्रत का नमक हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, जैसा भी आप खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप व्रत का नमक इस्तेमाल करें। टमाटर हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, उनको कट कर लिया था। साथ में हम लेंगे यहाँ पे भुनी हुई मूंगफली दो से तीन चम्मच। ये आप देख सकते हैं हमने भून के रख ली थी मूंगफली। Navratri में आप बहुत ही झटपट आसानी से ये चटनी तैयार कर सकते हैं। आप अगर जीरा खाना पसंद करते हैं तो जीरा ऐड कीजिएगा। ये देखिए हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया, ये चटनी हमारी तैयार है। अब हम क्या करेंगे, अपने पराठे को सर्व करेंगे। तो पराठे को आप दही के साथ सर्व करें, साथ में चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। आप एक बार ज़रूर Navratri में ये रेसिपी तैयार करें। दही में आप काली मिर्च, साथ में व्रत का नमक इस्तेमाल करें और चैनल पर बने रहिए इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much. Happy Navratri.